इस्राइल की गाजा पत्ती में हमास के ठीकानों पर भीशन बंबारी जारी है इसे लेकर अब एरान ने इस्राइल को धमकी दी है एरान ने कहा है कि अगर इस्राइल ने गाजा पर जारी हमले बंद नहीं किये तो अन्य मौर्चे पर यूद्ष शुरू हो सकता है दरसल फिलिस्तीन के संगधन हमास ने शनिवार को इसराइल पर भीशड हमला कर दिया था हमास ने पहले इसराइल पर हजारों रॉकेट दागे फिर उनके लड़कों ने इसराइली इलाकों में घुज कर कतलेया मचाया इसराइल उन्हमलों में अब तक इसराइल में 1200 लोगों की मौत हो गई है तो उधर इसराइल भी इन हमलों का जवाब दे रहा है इसराइल ने गाजा पटी की बिजली, पानी, इधन और खानी की सप्लाई भी रोग दी है गाजा में जराइली एर स्ट्राइक से 1400 से जादर लोगों की मौद बताई गई है इरान के विदेश मंतरी गुरुवार देर शाम बेरुत पहुचे थे उनका स्वागत लेविनानी अधिकारियों के साथ हमास और फिलिस्तीन इस्लामिक जिहाद के प्रतिनिध्यों ने किया इस दोरान उनने पत्रकार से बाचित में कहा कि गाजा पर जारी आक्रमक्ता युद्य अप्रादों और घेराबंदी की वज़र से अन्यमोर्चे खुलने की संभावना है उन्होंने कहा कि अगर गाजा पर इसराइली की बंबारी जारी रही तो युद अन्य मोर्चे पर भी शुरू हो सकता